Hello everyone, welcome to CA Raman Luthra classes. आपके सामने सेबी ग्रेड जनरल स्ट्रीम के एग्जाम का पेपर टू का सिलेबस। स्पेसिफिकली पेपर टू की चर्चा क्यों करी जा रही है? क्योंकि यही पेपर की है आपके सेबी ग्रेड ऑफिसर बनने के लिए। इस पेपर में आपको अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा, तभी आप सेबी ग्रेड एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे। सर, ये अच्छा परफॉर्म करने से क्या मतलब है? अगर मैं पेपर टू की बात करूं तो इसमें 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, टू मार्क्स ईच के, 100 मार्क का आपका पेपर होने वाला है। अब पांच क्वेश्चन, इन 50 क्वेश्चन में से पांच क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपसे टच भी नहीं होंगे। ये हाई डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चन होते हैं, out of the syllabus, out of the course question रहने वाले हैं। अब बैलेंस बचे 45 क्वेश्चन, 45 क्वेश्चन को आपको 90% एक्यूरेसी से सॉल्व करना है, तो कहीं ना कहीं आपको 40 क्वेश्चन सही आंसर करने पड़ेंगे, तब आपका सिलेक्शन का चांस काफी अच्छा रहने वाला है। ठीक है जी, एक आइडिया मिलता है जी हमें 40 क्वेश्चन को टारगेट करना है, 40 क्वेश्चन तो सही करने हैं, हमारा सिलेक्शन का चांस काफी बढ़ जाएगा। तो क्या अब इन छह सब्जेक्ट में से commerce, costing, company act, management, economics, finance, कोई सब्जेक्ट को हम छोड़ सकते हैं? तो आंसर है नहीं। आप सब्जेक्ट तो क्या, आप इन सब्जेक्ट में से टॉपिक को भी छोड़ के नहीं जाएंगे। अगर आपको इस एग्जाम को क्रैक करना है, आप थोड़ा सा स्मार्ट वर्क कर सकते हैं। आपका जो ये एग्जामिनेशन का पैटर्न है, जो सिलेक्शन का प्रोसीजर है, वो तीन आपके क्या कहते हैं फेजेस में डिवाइडेड है। Phase one prelims, phase two mains and फिर आपका इंटरव्यू। फेज वन प्रीलिम्स का एग्जाम क्वालिफाइंग नेचर का होता है। अब क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम है तो उसके अंदर अगर आप कुछ टॉपिक को छोड़ देते हैं तो मेंस के एग्जाम तक जो आपको टाइम मिलेगा थर्टी या फोर्टी डेज का, आप उस पीरियड में उस टॉपिक को कवर करेंगे। ठीक है ना। जो एक क्या कहते हैं सीरियस एस्पिरेंट है, वो प्री के एग्जाम के लिए नहीं पढ़ रहा, वो आज के दिन से मेंस के एग्जाम के लिए पढ़ रहा है, क्योंकि जो प्री एग्जाम है, फेज वन का एग्जाम है, वो तो मोस्टली स्टूडेंट क्वालिफाई कर लेंगे। ठीक है ना, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी उसको भी क्वालिफाई करने के लिए। चलो, आपके सामने पेपर टू का सिलेबस, छह सब्जेक्ट है, हम छह सब्जेक्ट के ऊपर एक सेपरेट सेशन लेकर आएंगे, एक्सप्लेन करेंगे कि एक सब्जेक्ट को आपको कैसे प्रिपेयर करना चाहिए, क्या फ्री सोर्सेज अवेलेबल है, पास्ट में क्या पैटर्न वगैरह देखा गया, सारी बातों को डिस्कस करेंगे। आज के सेशन में हम अकाउंटेंसी को डिस्कस करने वाले हैं। अकाउंटेंसी को सबसे पहले क्यों उठाया गया? क्योंकि आप में से बड़े सारे स्टूडेंट नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं और वो इस सब्जेक्ट से घबराते हैं। तो क्या इस सब्जेक्ट को लिमिटेड टाइम के अंदर अच्छे से प्रिपेयर करा जा सकता है? आंसर है यस। ऐसे बिलीव मत करना, आगे कुछ सेशन आपके यूट्यूब पे आएंगे, उन सेशंस को आप देखना, एमसीक्यू टेस्ट को अटेम्प्ट करना और फिर खुद अपने आप को जज करना कि आप इसको कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे। कोर्सेज बाय करने की जरूरत नहीं है, यूट्यूब पे सब कुछ आने वाला है। ठीक है, स्टार्टिंग के टाइम में ना, बाद में तो कोर्स लेना पड़ेगा। चलो, कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी का सिलेबस आपके सामने है। पहले पार्ट की बात करें accounting as a financial information system, तो इसमें क्या करना चाहिए आपको? इसके अंदर अगर बात करें तो आपका basics of accountancy, journal, ledger, debit वगैरह वो सब तो आ जाएगा, ट्रायल बैलेंस वगैरह, बट इसके अंदर दो टॉपिक जो नहीं लिखे हुए, जहां से क्वेश्चन पहले आ चुके हैं, वो है not for profit organisation and partnership firms. तो इस टॉपिक को भी आपको करना पड़ेगा। अच्छा, ये आपका ऑफिशियल सिलेबस है, इसको मैंने इस फॉर्म में लिखा हुआ है। अगर कोई हमारे लेक्चर्स देखने के बारे में सोच रहा है तो आप इसको थर्टी आवर्स के लेक्चर के अंदर क्यूमुलेटिवली अगर थर्टी आवर्स इन्वेस्ट करते हैं तो आपका जो कोर्स सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद एडिशनल लेक्चर्स आएंगे जो न्यूमेरिकल बेस्ड होंगे, जो थोड़े से एडिशनल टॉपिक्स है, फॉर एग्जांपल बीआरएस है।
बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट, वो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, क्वेश्चन नहीं आया, बट एक एडिशनल मिसलेनियस टॉपिक में आपको उसको बाद में कवर कर लेना चाहिए मेंस के एग्जाम से पहले। अभी के लिए अगर आपको कोर्स सिलेबस कवर करना है जो यहाँ पे लिखा हुआ है उसको आप 30 आवर्स के अंदर कंप्लीट कर सकते हैं। ये प्योर लेक्चर की डिलीवरी है, इसमें कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं है। आप लेक्चर्स यूट्यूब पे भी आपको मिलेंगे जो भी आगे आने वाले सेशन के अंदर, तो आप जज कर सकते हैं। और आपको इसको टेस्ट भी देना है, टेस्ट का शेड्यूल ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। चलो पहले बात करते हैं lectures on meaning, objective and basic of accounting. इसको आप 2.5 आवर्स के लेक्चर में कंप्लीट कर सकते हैं। ये बेसिक्स ऑफ अकाउंटेंसी है। इसमें 2.5 आवर्स इसलिए दिए गए क्योंकि जो नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट है उनको बेसिक अकाउंटिंग समझ में आ जाए, एक जर्नी समझ में आ जाए कि अकाउंटिंग स्टार्ट कहाँ से होती है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे बनते हैं। फिर अगर not for profit organisation partnership की बात करें तो इसको आप 1.5 आवर्स के लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे। शेड्यूल 3 की बात करें जो आपके एग्जाम के लिए कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको यहाँ से दो क्वेश्चन दिखने वाले हैं। अच्छा, यहाँ पर अगर मीनिंग ऑब्जेक्टिव बेसिक की बात करें तो यहाँ से आपको एक क्वेश्चन दिख सकता है। Not for profit organisation partnership की बात करें, यहाँ से एक क्वेश्चन दिख सकता है। शेड्यूल 3 में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एक क्वेश्चन तो डायरेक्ट उठ के आ सकता है, तो कहीं ना कहीं आपको दो क्वेश्चन यहाँ से हेल्प करेंगे। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि शेड्यूल 3 अगर आपका क्लियर है तो आपका रेशियो एनालिसिस एकदम मक्खन होने वाला है। शेड्यूल 3 अगर आपको समझ में आता है, आपको क्लासिफिकेशन वगैरह समझ में आती है, डेफिनेशन वगैरह समझ में आती है, तो रेशियो एनालिसिस को आप कहीं ना कहीं बेटर परफॉर्म कर पाएंगे, काफी अच्छे लेवल से परफॉर्म कर पाएंगे। चलो, एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट एक थ्योरेटिकल लेक्चर है, क्या पता क्वेश्चन आए क्या पता ना आए, बट आपको लेक्चर तो देखना है, एक घंटे का लेक्चर है ये। शेड्यूल 3 3 आवर्स का लेक्चर है क्योंकि वो इंपॉर्टेंट ही इतना है। इसके अंदर हर एक पार्ट को शेड्यूल 3 किसके लिए मतलब रेलिवेंट है, किसको बनाना है, किस फॉर्मेट में बनाना है, उसके अंदर आपका प्रॉफिट एंड लॉस कैसे बनता है। असेट्स की बात करें, अगर बैलेंस शीट की बात करें तो एसेट्स एंड लायबिलिटीज की क्लासिफिकेशन, उनके अंदर सब क्लासिफिकेशन, ये सारे डिटेल लेक्चर है विद 2021, 2021 के अंदर जो भारी अमेंडमेंट्स आई थी उसको कवर करते हुए। ठीक है, रेशियो एनालिसिस की बात करें, क्वेश्चन दिखेगा ही दिखेगा, 5 घंटे के लेक्चर है। अगर इसको डिवाइड करूं मैं तो 2.5 आवर्स के इसके अंदर प्योर लेक्चर के कॉन्सेप्ट की डिलीवरी है। इसके बाद जो 2.5 आवर्स एक्स्ट्रा है वो आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाया गया है कि अगर आपको बैलेंस शीट दिखती है, आपको कोई पॉइंट ऐसे दिखते हैं तो आपको उसको अप्रोच कैसे करना है, सॉल्व कैसे करना है। तो 2.5 आवर्स इसमें न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेगा 5 घंटे में। ठीक है ना। कैश फ्लो स्टेटमेंट की बात करें, वैसे 1 घंटे का सेशन है ये, बट इसके अंदर 1 घंटा क्यों और ऐड करा गया, क्योंकि इसके अंदर Ind AS cash flow statement का वो भी कवर कराया गया। लास्ट ईयर के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है Ind AS cash flow statement से। फंड फ्लो स्टेटमेंट 1 घंटे का टॉपिक इजीली कवर कर देंगे। Accounting of share capital, bonus share, right share, ESOP, buyback, total 3 hours. अगर आप यहाँ पे अकाउंटेंसी को समझ लेंगे, बेसिक्स ऑफ अकाउंटेंसी में, तो यहाँ पर अकाउंटिंग ऑफ शेयर कैपिटल में आप जल्दी पिकअप कर पाएंगे, इजीली इसको कवर कर पाएंगे। ठीक है ना। और बैलेंस बचे आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स अगर आपको बहुत डर लगता है अकाउंटिंग से तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के अंदर आप बेसिक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को प्री तक कवर कर सकते हैं और जो इंड एएस है उनको आप मेंस के एग्जाम से पहले कवर करेंगे, जो मैं आपको कराने वाला हूँ। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की बात करी जाए तो अप्रोक्सीमेटली टेन आवर्स के लेक्चर उसके होने वाले हैं, ठीक है ना। अप्रोक्सीमेटली थर्टी आवर्स है, अकाउंटेंसी कंप्लीट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर बात करें इसमें से क्वेश्चन आते हैं नौ से दस, आठ नौ दस क्वेश्चन आते हैं। कुछ टॉपिक में अगर हमें दिक्कत भी रहती है, हम नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट हैं, बट हम कभी छह क्वेश्चन तो पक्का सही कर कराएँगे, ठीक है ना। चलो वैसे टारगेट सारे के सारे क्वेश्चन करने हैं। आपके सामने ये वाला स्केड्यूल, अब ये स्केड्यूल है आपके लाइव डाउट सेशन का, ट्वेंटियथ मार्च से स्टार्ट हो रहा है। इस आ, मतलब इसके अंदर आपके लाइव डाउट सेशन भी होंगे और सुबह ग्यारह बजे इसका एमसीक्यू टेस्ट भी होगा। अगर meaning objective basic of accountancy की बात करें तो इसका 50 क्वेश्चन का टेस्ट होने वाला है, 30 मार्क्स का। आप सभी उस टेस्ट को दे सकते हैं। आपके टेस्ट से पहले मैं यूट्यूब पे वो सेशंस को लेकर आ जाऊंगा, ठीक है ना। अगर general debit credit ledger trial balance की बात करें तो यहाँ पर भी 50 क्वेश्चन का टेस्ट होने वाला है, 30 मिनट्स का। 30 मिनट्स में आपको ये अटेम्प्ट करते हैं। सर टाइम आपने थोड़ा कम दिया, नहीं इन, इनफ टाइम है। आप इतने टाइम के अंदर आपको क्योंकि स्पीड भी बिल्डअप करनी है ना, तो इतने टाइम में आपको 50 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, इजीली हो जाएंगे, ठीक है ना। बाकी ये स्केड्यूल है ट्वेंटियथ मार्च से लेकर हमारा थर्ड अप्रैल तक अकाउंटेंसी चलेगा और इसके अंदर हम अकाउंटेंसी का क्रैश कोर्स नहीं है, ये क्रैश कोर्स नहीं है, यहाँ पर आपको सिर्फ डाउट्स लेकर आना है। उससे पहले आपको थर्टी आवर्स के लेक्चर्स देखने हैं। आप अपने आप थर्ड अप्रैल से पहले आपको थर्टी आवर्स का कंटेंट जो लेक्चर है उसको कंप्लीट करना है। अगर आपको एक टॉपिक के अंदर डाउट आता है तभी आपको डाउट सेशन बनाना, नहीं तो आपको वेस्ट नहीं करना टाइम, आपको आगे की पढ़ाई करनी है, ठीक है ना। तो थर्टी आवर्स के अंदर अकाउंटेंसी एकदम खत्म है, परफेक्ट है जी, परफेक्ट है, ठीक है ना। फिर आपके मेंस के एग्जाम के लिए हम थोड़ी सी एडिशनल मेहनत करेंगे, जो भी आपको न्यूमेरिकल्स वगैरह चाहिए उसके स्पेसिफिक सेशंस आएंगे। अगर बात करें, अगर आपको कुछ कंटेंट को एक्सेस करना है तो सेबी ग्रेड कोर्स में जाएंगे, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में भी आपको कोर्स का लिंक मिल जाएगा। आपको जाना है वहाँ पे स्टडी प्लान डाउनलोड करना है, प्रीवियस ईयर पेपर है वो डाउनलोड करना है, और साथ में सेशंस फ्री हैं, ओपन है, आप जाके खुद ही चेक कर सकते हैं कि आपको समझ में आ रही नहीं आ रही चीजें, तो वो जाके आप चेक करेंगे। उसके बाद हम मिलेंगे आपको अगले दिन टेस्ट से। जब टेस्ट लाइव करा जाएगा तो वो आपके लिए भी ओपन रखा जाएगा, इनिशियल के कुछ टेस्ट, तो आप आके टेस्ट भी देख सकते हैं, आपको कंटेंट की क्वालिटी भी पता चल जाएगी। अगर आपको कोर्सेज को परचेज करना है तो अभी यहाँ पे आपको डिस्काउंट कोड यूज करना है सेबी ट्वेंटी फाइव का, इफेक्टिव प्राइस आफ्टर डिस्काउंट है फोर फोर डबल नाइन, ठीक है जी। चलो जी, इस सेशन को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। Okay, tata, bye bye.